हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, मजे में होंगे। अब मैं ये कर रही हूँ Toner स्प्रे, जो कि इसकी वीडियो ऑलरेडी कल जा चुकी है, आप लोगों ने देखी है। और अभी मैं डिटेल वीडियो भी दे रही हूँ क्योंकि बहुत सारे हैं जो कि नए लोग जुड़े हैं, बिगिनर्स हैं, है ना, टीनेजर हैं, जिनको नहीं पता कि कैसे यूज करना है। तो ये डिटेल वीडियो है, अब आप लोग इससे सीख लीजिएगा कि Toner आपको कैसे लगाना है, ठीक है। बट उससे पहले, Toner लगाने से पहले हम क्या करेंगे, अपने बालों को सुलझाएंगे। आपको अपने बालों को पहले तो सुलझाना है, ओके। पूरा बालों को सुलझा लीजिए। जब भी कोई भी चीज लगाते हैं डायरेक्ट बालों में नहीं लगानी है, बालों को सुलझाने के बाद ही लगानी है। तो आप सबसे पहले अपने बालों को सुलझाएंगे और उसको सुलझाने का भी एक तरीका होता है। आप बालों को पहले अपनी लेंथ जो है यहाँ से स्टार्ट करेंगे सुलझाना, ठीक है। और फिर भी अगर आपके बालों में बहुत ज्यादा उलझे हैं, बहुत ज्यादा, जो कि अब सुलझ नहीं रहे हैं, है ना, तो आपको क्या करना है, अपने बालों को हाथों से पहले ऐसे दूर करना है। जैसे कि आपको जहाँ नॉट लग रहा है ना, तो आप इसे हाथों से इस तरह से करिए। देखिए ये जैसे ये है, तो आप हाथों से है ना बालों को इस तरह करेंगे, ओके। एक सेकंड मैं थोड़ा सा कैमरा सही कर देती हूँ। ये देखिए, अब आपको इस तरह से बालों को करना है, ताकि हाथों से करने से क्या होगा कि आपके बाल है वो जल्दी सुलझ जाएंगे और जो बीच में नॉट होगा ना वो नॉट भी निकल जाएगा। अदरवाइज क्या होता है, अगर हम कंघे से करते हैं तो कंघा जो है वो उस पे नॉट है ना वो फंस जाता है और पूरा कंघा क्या करता है, जड़ से बाल को तोड़ देता है, खींच ले, खींच के बाल पूरा जड़ से टूट जाते हैं। तो ये गलती आप नहीं करेंगे, आप पहले हाथों से बालों को इस तरह सुलझाएंगे, ठीक है। ये आपको करना है क्योंकि अब विंटर है ना, तो सर्दियों में बाल बहुत ज्यादा ड्राई होने वाले हैं, बहुत ज्यादा आपके बाल हैं वो ड्राई होंगे, क्योंकि सर्दी आपको पता ही है, सर्दी जो है वो बाल, स्किन भी ड्राई होती है, बाल भी ड्राई होते हैं, है ना, तो बड़ा ही दिक्कत होती है हमें बालों की केयर करने में। लेकिन आपको अपने बालों की केयर करनी है, छोड़नी नहीं है सर्दियों में भी, वरना Hairfall भी बहुत ज्यादा होता है सर्दी में। तो आप बालों की केयर करते रहिए। देखिए यहाँ पर अब देखिए बालों में कितना ऐसे बाल एक दूसरे से है ना जुड़ चुके हैं, तो आपको ऐसे इन बालों को क्या करना है, दूर दूर करना है। ये देखिए हुए, अब आप देखो हाथों से करने पर कितना ज्यादा, ये देखिए ये हाथ से आप इस तरह इनको करेंगे ना तो बाल एकदम से आपके, फिर कॉम्ब यूज करेंगे तब आपके ज्यादा है ना टाइम भी नहीं लगेगा और जल्दी से बाल सुलझ जाएंगे। ये देखिए ये इसमें है उलझे, तो हम इसे हाथ से ऐसे ऐसे करेंगे। अब हाथ से करने में पता आपको बाल बिल्कुल नहीं टूटता है, बिल्कुल भी टूटता नहीं है और Hairfall से आप बच सकते हो। मतलब आपके हाथ में है Hairfall कितना होगा कितना नहीं होगा, ये आप पे डिपेंड करेगा। तो इसके लिए आप लोग थोड़ा सा केयर करेंगे, ओके। उसके बाद में हाथों से करने के बाद में हम कंघा लेंगे और फिर हमारे बालों की जो लेंथ है हम वहां से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। नीचे से हमें यहाँ से लेंथ से स्टार्ट करनी है और लेंथ से स्टार्ट करते करते हमें क्या करना है, ऊपर आना है। और यहाँ पर आपको पीछे की तरफ सपोर्ट रखना है, हाथ का सपोर्ट रख लीजिए या अपने कपड़ों का सपोर्ट रख लीजिए। बालों को ऐसे एक साइड में और ऐसे ऐसे नहीं करना है, इससे फिर है ना बाल बहुत ज्यादा टूटते हैं। तो सपोर्ट से बाल क्या है ना टूटते नहीं है। तो आपको इस तरह धीरे धीरे बड़े ही प्यार प्यार से आपको बालों को क्या करना है, इस तरह सुलझाना है, ठीक है। ये देखिए ऐसे ये, और फिर आपके बाल है ना बहुत जल्दी सुलझ जाएंगे, ज्यादा आपको टाइम भी नहीं लगेगा। ये देखिए ऐसे सुलझाइएगा। ये देखिए गाइस, ये देखिए सुलझ गए। ये देखिए, क्योंकि अगर आपके आपके बालों में उलझे हैं और फिर आप Toner लगा रहे हो तो आपको पता है कि बालों में थोड़ा, जब भी हम कोई चीज लगाते हैं तो उससे और बाल उलझते हैं, है ना। तो ऐसे फिर आपके बाल डबल उलझ जाएंगे और फिर जब आप सुलझाने लगेंगे तो बाल बहुत ज्यादा टूटेंगे। तो इसलिए आपको बालों को सुलझाना है, पहले हर चीज लगाने से पहले बालों को पूरा सुलझाओगे अच्छे से, आराम से। टाइम तो पूरा देखिए देना ही पड़ेगा आपको, ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दबाजी में। और काफी लेडीज को मैंने देखा है कि बाल सुलझाती नहीं है, हमारे पास टाइम नहीं है, टाइम नहीं है करके, और बन बना लेंगी और ऊपर सिर पे जो है वो पल्लू डाल लेंगी और बिल्कुल भी बालों को सुलझाएंगे नहीं, और उससे उनके बाल क्या होता है डैमेज होते रहते हैं, होते रहते हैं। और एक बार फिर ऐसा होता है कि आपको बाल कटवाने भी पड़ जाते हैं, इतने उलझे होते हैं काफी लेडीज के कि उनको बाल जो है ना वो कटवाना पड़ता है। तो आप लोग ऐसी गलती नहीं करेंगे, ठीक है। सो ये देखिए हमारे बाल यहाँ पर देखिए आप काफी अच्छे से सुलझ चुके हैं। अब हम अपना जो Toner हमने ये बनाया था, ये Toner कैसे बनाया इसकी वीडियो कल जा चुकी है, तो आप लोग वो देख लीजिएगा। अब दिन में दो वीडियो भी आ सकती है, एक भी आ सकती है, क्योंकि Chish Beauty चैनल पे अब मैं प्रॉपर पूरा एक्टिव हो गई हूँ, तो इसके ऊपर दो तीन वीडियो आपको एक दिन में भी मिल सकती है, तो आपको पूरा एक्टिव रहना पड़ेगा। अब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं किया है तो आपको एक एक छोटी छोटी चीज मैं यहाँ पर समझाने वाली हूँ आपको, ठीक है। तो बिगनर्स के लिए तो बहुत फायदेमंद वीडियोस होने वाली है। ये देखिए अब आपको क्या करना है, ये Toner हमने बना लिया, रेडी कर लिया। अब आपको इसको स्प्रे करना है अपने बालों में पूरा। पहले आप स्कैल्प पे लगा लीजिए, ये देखिए स्कैल्प पे पूरा अच्छे से। और यहाँ पर आप जब भी कोई भी चीज लगाए ना, जैसे आप हेयर मास्क लगा रहे हैं या आप शैम्पू करने जा रहे हो या फिर आपने कोई सिर में जेल लगाया है या आप रात में ऑयलिंग कर रहे हैं, तब भी आप इसे अच्छे से पूरा लगा सकते हो, पूरा स्प्रे कर सकते हो, ठीक है। इससे आपको है ना और भी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मतलब ये समझ लीजिए कि आप Toner को है ना दिन में एक से दो बार स्प्रे कर सकते हैं। ये देखिए ऐसे करते रहिए और फिर फिंगर से क्या करिए, ऐसे मसाज करते रहिए।
इससे आपके स्कैल्प में ये Toner जाना चाहिए। और हल्का सा आपको अगर विंटर है और थोड़ा सा ठंडा लग रहा है ना, तो आप इसको है ना थोड़ा सा वार्म कर लीजिए, हल्का सा गर्म कर लीजिए, ठीक है। थोड़ा सा गर्म करके भी आप लगा सकते हो, ये देखिए। बट आपको लगाना सब जगह, इसको छोड़ना कहीं पे भी नहीं है। स्कैल्प में पूरे में लगाना है, ये देखिए पूरा स्कैल्प कवर करेंगे आप, ठीक है। लेंथ के ऊपर पूरा लगाना है आपको। सो गाइज, आप लोगों ने देखा कितना अच्छे से Toner लगाया है। सो आपको पता चल गया Toner का तरीका लगाने का, जो कि टीनेजर वगैरह सबके लिए बहुत हेल्पफुल वीडियो है, तो आप इसी तरीके से लगाया करिए, ठीक है। सो ये आपको सीरीज़ जो हमारी ten inch long hair series जो हमने स्टार्ट की है, इसका फर्स्ट जो डे है वो जा चुका है Toner का, कैसे बनाया वो वीडियो आप देख लेना, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, लिंक पे क्लिक करके देख लीजिएगा। और इसका एप्लीकेशन मैंने आज दिखा दिया है, कल डे टू आएगा तो उसको ज़रूर ज़रूर देखना, मिस मत करना। ऐसी रेमेडी आपने कभी सोची भी नहीं होगी, ना कभी लगाई होगी, ठीक है। चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और प्लेलिस्ट भी बना दी है तो प्लेलिस्ट में भी फोल्डर बना हुआ है इसका, ठीक है। चलिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, हंसते रहिए।
हाय गाइस, सो मैं कर रही हूँ आज हल्दी मेकअप लुक। तो जल्दी से आपको बताती हूँ वन बाय वन मैंने क्या किया। फेस वॉश कर लिया है और अभी मैं अपने फेस पर जो लगा रही हूँ ये लगा रही हूँ मैं प्राइमर। जी हाँ, मॉइस्चराइज़र भी लगा लिया है मैंने, फेस वॉश कर लिया। इसके बाद में प्राइमर इसलिए लगाया जाता है ताकि आपके ओपन पोर्स हैं वो अच्छे से ब्लर आउट हो जाएँ एंड जब आप अच्छे से मेकअप करेंगे तो उसके ऊपर कोई भी जो है खुरदरापन या ऐसा मेकअप नहीं लगेगा, एकदम सप्पल सा, एकदम स्मूथ सा मेकअप जाएगा, ठीक है। इसलिए वो आप यहाँ पर नोज़ पर, अपने चिक्स पर, जहाँ आपके ओपन पोर्स की प्रॉब्लम है वहाँ लगा लें। मेरे प्रॉब्लम नहीं थी बट मैंने लगा लिया। और हाँ, इससे मेकअप जो है वो Long Lasting भी रहता है। इसके बाद में मेरे पास ये लैक्मे का बहुत ही मस्त मॉइस्चराइज़र क्रीम है, इसमें पिंक कलर का है ये और हल्की सी शाइनिंग है इसके अंदर, इल्यूमिनेटिंग हम इसे मॉइस्चराइज़र बोल सकते हैं। एंड ये ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, पूरा ख़त्म हो चुका है, लेकिन मेरा मोस्ट फेवरेट है, इसे मैं रीऑर्डर करने वाली हूँ। तो मैंने थोड़ा सा इसको लेकर लगाया। इससे क्या होता है ना कि आप जब आ, किसी भी फाउंडेशन या बीबी क्रीम से पहले से लगाते हैं तो आपका जो फाउंडेशन या बीबी क्रीम जो भी आपने लगाया उसके बाद में आपकी स्किन जो है ना एक नेचुरल ग्लो करती है, क्योंकि इसमें हल्का सा जो है वो शाइनिंग है। हम ये नहीं बोलेंगे चंक्स वगैरह है, नो नो चंक्स नहीं है, बट इतना अच्छा इसका लुक आता है कि आप इसे बस जैसे नॉर्मल डेज में भी आप है ना बाहर कहीं जा रहे हैं तो आप इसे सिर्फ इस मॉइस्चराइज़र को लगा इसको लगाकर आप छोड़ सकते हैं, इतना अच्छा ये कवरेज देता है। सो देखिए मैंने फेस पर लगा लिया और फेस कितना ग्लो कर रहा है।
एंड गाइस जितने भी प्रोडक्ट मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ सभी मैंने अमेज़न से लिए हैं, because Amazon पे चल रही है Amazon mega fashion day sale, जिसमें आपको अप टू सेवेंटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा ऑन टॉप ब्रांड्स के ऊपर। तो आप लोग भी जल्दी से जाइए, लिंक सभी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो अपने लिए जल्दी से बाय कर लीजिएगा। ओके।
जहाँ जहाँ आपकी स्किन के अंदर डार्क दाग धब्बे हैं, पिंपल के निशान हैं, काले काले निशान हो गए हैं, है ना, और आपको लगता है कि यार फाउंडेशन लगाएंगे फिर ये सब नज़र आएंगे, तो जी हाँ, इसको पहले आपको छुपाना पड़ेगा, उसके बाद में ही आपको ही लगाना। मेरी स्किन पर कोई दाग धब्बे नहीं थे, लेकिन मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप ये बता रही हूँ, और जिसके नहीं है वो भी इसको लगाकर हल्का फुल्का जैसे अंडर आई की तरफ लगा लिया, माउथ एरिया है यहाँ लगा लिया, नोज़ के साइड में लगा लिया, और उसके बाद आप अगर अपना लुक करोगे ना तो आपका फेस इतना ज़्यादा अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है कि आप लोग खुद रियलाइज़ करोगे कि वाकई में कितना अच्छा मेकअप हुआ है। ठीक है, सो यहाँ पर मैं साइड से जो है इस स्किन को साफ़ कर रही थी। एक्चुअली क्या है ना, फाउंडेशन फाउंडेशन क्या मैंने जो क्रीम लगाया वो बालों पे और लग गया था, तो मैं उसको क्लीन कर रही थी। इसके बाद में क्या हुआ कि अब यहाँ पर क्या हुआ कि मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया। आप चाहो तो ब्यूटी ब्लेंडर से भी कर सकते हैं, मतलब स्पॉन्जेस की हेल्प से, लेकिन हाथ से कर लीजिए। स्पॉन्ज से क्या है ना कि प्रोडक्ट हम लगाते हैं वो पूरा उसमें चला जाता है। इसके बाद में आपका फाउंडेशन जो आपकी स्किन टोन को मैच होता है वही फाउंडेशन लीजिए और उसको आपको अपनी स्किन में डॉट डॉट करके फेस पर लगा लेना है। उसके बाद में जो स्पॉन्ज है ब्यूटी ब्लेंडर, इसको वेट करिए, पहले पानी में भिगो कर हल्का सा निचोड़ लीजिए। उसके बाद में उसी की हेल्प से अच्छे से फाउंडेशन को ब्लेंड करिए, क्योंकि इससे बहुत अच्छा कवरेज आता है और एक्स्ट्रा जो प्रोडक्ट होता है वो आपके ब्यूटी ब्लेंडर में चला जाता है और आपके फेस पर एक अच्छा सा सटल सा लुक आता है। तो इससे फाउंडेशन अच्छे से लग जाता है। ओके, एंड यहाँ पर लगाने के बाद अपना नेक जो है, नेक पर भी अप्लाई ज़रूर कर लीजिए।
इसके बाद में हम अपने फेस को कंसीलर से कंसील करेंगे एंड ये जो है ये बहुत अच्छा मेबलिन का एजलेस कंसीलर है एंड काफ़ी अच्छा है ये, लेकिन पता नहीं क्यों इसमें से बाहर आ ही नहीं रहता, तो इसलिए मैंने इसे वापस रखी और मैं यूज़ करने लगी स्विस ब्यूटी का ये कंसीलर जो कि मैंने रिसेंटली बाय किया था। ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मुझे थोड़ा सा ये लाइट ही लग रहा था स्किन टोन के। वैसे तो हम जो कंसीलर लगाते हैं वो लाइट ही लगाना लगाते हैं, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही लाइट था, तो इस बार मैं थोड़ा सा डार्क बाय करने वाली हूँ। इसको आपको दोनों तरफ आइज़ के लगा लेना है अच्छा, और नोज़ पर लगा लीजिए एंड अपने फॉरहेड पर, चिन पर, इस तरह से सब जगह लगाकर और हल्का हल्का इसको बस डैप डैप करना है, बहुत ज़्यादा फैलाना नहीं है। इससे आपके जो हाई पॉइंट्स हैं ना वो अच्छे से उभर कर आएंगे, दिखेंगे और आपका जो लुक है वो बहुत अच्छा इन्हेंस होगा। एक्चुअली मैं मैं हल्दी फंक्शन में ही जा रही हूँ अपनी सिस्टर की, मेरी जो रियल कज़न सिस्टर है उनकी हल्दी थी आज, तो मैं उसी के लिए रेडी हो रही थी। तो मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा लुक क्रिएट कर रही थी और मैं इतना फास्ट, मतलब ये समझ लो टाइम बहुत कम था, इतनी जल्दी इसको किया है ना। और ये शुगर का कॉम्पैक्ट पैलेट है उसको मैं यूज़ कर रही हूँ और इतना फास्ट हुआ ना रियली मैं गाइस कि मैं आपको बस ये समझ लो मैंने कैमरा ऑन कर लिया तो ये सारा शूट हो गया, अदरवाइज़ इतना भी टाइम नहीं था कि मैं कैमरे को भी ऑन कर पाऊँ। लेकिन मैंने कर लिया किसी बहाने, चलो ये थोड़ा लुक आ तो जाएगा इसके अंदर, क्योंकि मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें करने वाली थी। फिर मैंने शुगर का ही ये जो है ब्रॉन्जिंग बोल लीजिए, कॉन्टोर पैलेट बोल लीजिए, दोनों ही, तो ये मैंने यूज़ किया है अपने दोनों चिक्स पर एंड अपनी नोज़ पर लगाया है। इससे आपकी जो नोज़ है वो काफ़ी स्लिम लगती है। वैसे तो मेरी नोज़ तो ऑलरेडी स्लिम ही है, लेकिन फिर भी इससे एक आपके फेस का पूरा डायमेंशन है वो बन जाता है और इससे लुक बहुत अच्छा आता है, है ना। देखिए मेकअप का मतलब ये नहीं है कि बस अपने चेहरे को सफ़ेद करके और चले जाओ कहीं पर भी। मेकअप का मतलब ये है कि आपके फेस का एक एक कट नज़र आना चाहिए, आपका जो फेस है वो नज़र आना चाहिए कि हाँ आपका फेस कैसा है, है ना। ये होता है मेकअप। ऐसा नहीं है कि जो बस सफ़ेद करके और चले जाए। काफ़ी लोग होते हैं जो बस पूरे फेस पर खूब सारा फाउंडेशन लगा लेते हैं और बस लिपस्टिक लगाई और निकल लिया, इसको मेकअप करना नहीं बोलते हैं, ठीक है। एंड इसके बाद मैं ब्लश जो है ये मैं एन वाई बे का ब्लश लगा रही हूँ। ये काफ़ी टाइम से मैं यूज़ कर रही हूँ, मुझे अच्छा लगा है ये। वैसे नए ब्लश मुझे लेने ही हैं। <coughs> सॉरी थोड़ी आवाज़ गड़बड़ है, कोल्ड हो रखा है इसलिए। इसके बाद में शुगर का ही पैलेट है ये और इससे ही मैं अपनी आईज़ को है वो आई मेकअप कर रही हूँ, because इस इतने टाइम हो गया मैंने इसको यूज़ ही नहीं किया। मैं हमेशा से वही वाला यूज़ करती हूँ, क्योंकि हम एक चीज़ यूज़ करते हैं और हमें अच्छी लगती है तो हम दोबारा बार बार उसी को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जो मैं जो पहले यूज़ कर रही थी ना कलर बार का, वो वो मुझे कलर बार नहीं, सॉरी कौन सा था वो पैलेट, एक मिनट में बताती हूँ मैं आपको, अभी बताती हूँ गाइस। वो मेरा मोस्ट फेवरेट है पता है, और हर बार मैं यही यूज़ करती हूँ। और इस बार तो बस हाँ फेसेस कनाडा का ये मुझे इतना पसंद है क्योंकि इसमें सब इतने अच्छे शेड्स हैं। और इस बार मैंने कहा चलो यार ये भी, भी तो ख़रीदे थे तो अब यूज़ तो करेंगे ही ना, तो ऐसे करके मैंने इसको लिया और यूज़ किया और इस और बाकी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं ये।
तो बस इसके बाद में आप देखते रहिए वन बाय वन मैं इतना फास्ट मेकअप कर रही हूँ कि आपको बता नहीं सकती। और वैसे मैंने इसको फास्ट फॉरवर्ड भी कर रखा है क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो गई थी ना इसलिए। और ये मैं लाइनर लगा रही हूँ, आईलाइनर, जो कि काफ़ी अच्छा है ये भी। और ये आई थिंक कौन सी ब्रांड का था यार, बहुत अच्छा था ये भी, बहुत अच्छा है। इसकी जो आगे की जो है ना दे रखी है पॉइंट, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। उसके बाद मैं मेबलिन का ये मेरा मोस्ट फेवरेट काजल हमेशा से रहता है। आप मेरा कोई भी लुक देखोगे, मेकअप लुक, उसमें मैं यही यूज़ करती हूँ। एंड यहाँ पर मैं आईब्रो पेंसिल जो है ये भी मेरी मोस्ट फेवरेट है, इसके बिना तो काम ही नहीं चलता है। तो मैं
सो गाइस, इसके बाद मैं इस, इस वीडियो में जितने भी प्रोडक्ट मैंने दिखाए हैं सबके परचेज लिंक मैंने मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, तो इनमें से जो भी आपको प्रोडक्ट चाहिए आप परचेज़ कर सकते हैं लिंक पे क्लिक करके। ओके सो गाइस, नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ मस्कारा, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मेबलिन का मस्कारा भी मुझे पसंद है और ये वाला जो है ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। ये भी एन वाई बे का मस्कारा है एंड काफ़ी अच्छी कर्ल्स हो जाती है। इसमें आप हल्दी लुक में चाहें तो आई लैशेज़ है वो एक्स्ट्रा जो आते हैं वो फेक आई लैशेज़ लगा सकते हो, लेंसेज डाल सकते हो। मैंने आज तक कभी भी लेंसेज वेयर नहीं किए हैं तो आ, मेरे पास है भी नहीं, तो मैं सोचूँ एक बार मैं लेंसेज बाय कर लूँ और आपके साथ मैं उसका भी ट्यूटोरियल शेयर करूँगी। तो अभी मैंने एक बार भी यूज़ नहीं किया है तो मुझे एक्सपीरियंस भी नहीं है लेंसेज का। तो आप लोग मुझे बताइए आप में से कौन लोग हैं जो लेंसेज यूज़ करते हैं, और मुझे भी करने का बड़ा ही मन है। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिपस्टिक बहुत ही प्यारी सी न्यूड सी लिपस्टिक लगाई, बिकॉज़ अभी हल्दी लुक है ना, तो मैं चाहती थी हल्दी लुक में बिल्कुल सिंपल सा न्यूड शेड में लगाऊं, क्योंकि एवरी लुक में थोड़ा चेंज रहेगा, मेहंदी लुक में फिर वेडिंग में ऐसे। तो यहाँ पर मैं सेटिंग स्प्रे है स्विस ब्यूटी का, ये बहुत अच्छा है, इसको मैंने किया है और ये मुझे बहुत पसंद है। इसमें से कुछ प्रोडक्ट मैं अगर भूल गई हूँ बीच में तो आप लोग देख लीजिएगा। और ये है मेरा फाइनल लुक, ठीक है। सो, मैं वेन्यू में पहुंच गई थी और यहाँ पर मैंने अपनी जो है ब्रेड बनाई थी इस तरह से, और ये जो अभी फ्लावर्स वाली जो ज्वेलरी मिल रही है यही ज्वेलरी मैंने वेयर की थी। और ये हम लोग सिस्टर्स हैं सभी, तो मौसी की लड़की हैं वो और सभी सिस्टर हैं। तो हम लोग सब लोग फ़ोटोज़ शूट कर रहे थे, इतनी वीडियोज़ ली, इतनी फ़ोटोज़ ली, इतनी मस्ती की है, इतना मज़े किए हैं। तो वो मेरा व्लॉग जो है ना, हल्दी व्लॉग, वो मेरे व्लॉग चैनल पे आएगा। ये तो जस्ट मेकअप लुक था, इसलिए मैंने सिर्फ मेकअप लुक आपको इसमें शेयर किया है, बताया है। और ये मेरी फुल ड्रेस आप देख सकते हैं, ये ड्रेस मैंने कहाँ से ली और आप भी ये ड्रेस लेना चाहते हैं हल्दी के लिए तो आप लोग मेरा जो है Chish beauty makeup and fashion वाली जो वीडियो है वो चैनल है उस पर जाकर देखना। इसका वहाँ पर पूरा मैं हॉल वीडियो डालने वाली हूँ मेहंदी और हल्दी की जो ड्रेसेस हैं उसके लिए, ठीक है। और यहाँ पर ये है मेरी कज़न सिस्टर जो कि दुल्हन बनी हुई है, इन्हीं को हल्दी लगी थी तो बहुत मज़ा आया था। तो व्लॉग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, उसको भी, सबको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सबके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, हंसते रहिए।